हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बैड ब्रेथ या फिर Halitosis के बारे में। तो ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत लोगों को होता है और इससे क्या होता है कि सामने वाले को अच्छा नहीं लगता है, आपके पास में कोई आना नहीं चाहता है। ठीक है, ये यूजुअली सामने वाला हो सकता है आपको बता भी दे, हो सकता है आपको ना भी बताए। यूजुअली आपके पार्टनर है वो इसमें अनकंफर्टेबल फील करते हैं क्योंकि उनको बैड ब्रेथ आपकी आती है। Because आपको खुद का जो बैड ब्रेथ है वो ऐसे करोगे ना तो उतना नहीं आएगा, कभी पता लगेगा कभी नहीं पता लगेगा। और स्पेशली इसे आज का दिन का हम लोग बात करें, वैलेंटाइंस डे है आज, तो ये नहीं मना पाओगे भाई। तो इसलिए इसको सुधार करना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि इससे फिर समाज में जब आप जाओगे ना तो आपके पास में कोई बैठेगा नहीं, आप एकदम अलग थलग सा महसूस करोगे और यदि आप लोग को लोगों ने बताया नहीं तो आपको पता भी नहीं चलेगा। तो देख लो किसको ये प्रॉब्लम है, आपके आसपास कोई बैठ रहा है नहीं बैठ रहा है। तो बेसिकली बैड ब्रेथ का प्रॉब्लम क्या होता है या फिर किसको हम लोग बैड ब्रेथ कहेंगे। यूजुअली जब आप लोग सुबह उठते हो तो सभी का जो ब्रेथ है वो बैड ब्रेथ ही होता है, मतलब उसमें से स्मेल वगैरह आता है क्योंकि ओवरनाइट हमारे माउथ में बैक्टीरिया वगैरह ग्रो करते हैं, उसमें जो भी फूड मटेरियल्स वगैरह होते हैं उसके साथ जो भी है उसको ब्रेक डाउन करते हैं, इसकी वजह से कुछ ऐसे गैसेस निकलते हैं या फिर सल्फर कंटेनिंग गैसेस निकलते हैं और उससे बैड ब्रेथ होता है। लेकिन जब ये जो बैड ब्रेथ है ये थ्रू आउट डे परसिस्ट करे तो उसको हम लोग बैड ब्रेथ कहते हैं। सुबह तो सबका जो मुंह है तो उसमें से बदबू आएगा भाई, उसमें कोई उतना ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। लेकिन ये बदबू यदि थ्रू आउट the day आ रहा है तो वहाँ पर वो प्रॉब्लमेटिक है। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बैड ब्रेथ का कारण क्या है, उसके सिम्टम क्या है और ट्रीटमेंट क्या है। तो सिम्टम तो हमने बता दिया, बैड ब्रेथ मतलब वहाँ पर जो आपका सांस है, मतलब मुंह से या फिर सांस से जो भी निकलेगा वहाँ पर से एक अजीब टाइप का खराब सा स्मेल आएगा, उसको हम लोग बैड ब्रेथ बोलते हैं। यही इसका सिम्टम है। अब इसका कारण का डिस्कशन कर लेते हैं, cause. So cause of bad breath is, first one is bacteria breaks down produces gases. तो जो बैक्टीरिया है वो कुछ चीज़ों को ब्रेक डाउन करता है, उसकी वजह से कुछ गैसेस का प्रोडक्शन होता है जो बैड ब्रेथ का कारण बनते हैं। तो इनमें से कौन-कौन सा होता है? फूड मटेरियल, स्पेशली जो शुगर होते हैं या फिर स्टार्च होता है, इसकी वजह से आपको बैड ब्रेथ देखने को मिलता है। इसमें हम लोग नेक्स्ट देखते हैं पुअर ओरल हेल्थ केयर, मतलब जिनका जो ओरल हेल्थ केयर ठीक नहीं होता है, ठीक से ब्रश वगैरह नहीं करते, टंग को ठीक से साफ नहीं करते हैं या फिर प्रॉपर पानी वगैरह नहीं पीते हैं ढंग से खाना वाना खाने के थोड़ा देर बाद, तो उस कंडीशन में फिर ये बैड ब्रेथ का कंप्लेंट आने लगता है। इसमें कुछ गम डिसीज भी हो सकता है, टूथ डिके भी हो सकता है, तो ओरल रिलेटेड प्रॉब्लम की वजह से बैड ब्रेथ होता है। नेक्स्ट इसमें देखेंगे तो आता है इम्प्रॉपर क्लीनिंग, मतलब जो वही मैंने बताया कि आपने ठीक से ब्रश वगैरह नहीं किया, मुंह को ठीक से साफ नहीं कर रहे हो, कुल्ला उल्ला नहीं कर रहे हैं ठीक से, तो उसकी वजह से बैड ब्रेथ हो सकता है।
नेक्स्ट होता है सर्टेन फूड्स। कुछ फूड ऐसे हैं जैसे गार्लिक हो गया, अनियन हो गया, तो इनको जब आप खाओगे तो आपका सांस से फिर बदबू आने लगता है, because इसमें सल्फर कंटेनिंग मटेरियल्स रहते हैं और वो बैड ब्रेथ का एक कारण बनते हैं। तो आपको जो अनियंस है या फिर गार्लिक है वो अवॉइड करना चाहिए। स्पेशली देखा होगा आप लोगों ने कि बहुत लोग जब ऑफिस जाते हैं लंच में लेकर के ऑनियन या फिर गार्लिक वगैरह नहीं लेते हैं खाने में, क्योंकि उससे बैड ब्रीथ होने लगता है, फिर वहाँ पर प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। नेक्स्ट होता है ड्राई माउथ, जिसको हम लोग बोलते हैं जीरोस्टोमिया। तो इसमें क्या होता है, आपका जो सलाइवा का प्रोडक्शन है वो रिड्यूस हो जाता है, आपका माउथ है वो ड्राई रहता है, या फिर आप कम पानी पीते हैं तो उसकी वजह से भी आपको बैड ब्रेथ हो सकता है, because जो आपके माउथ में बैक्टीरिया वगैरह है प्रॉपरली फ्लश आउट नहीं होते हैं, जो भी आपका डेब्रीस या फिर पार्टिकल्स रहते हैं, फूड पार्टिकल, उसको फिर वो ब्रेक डाउन करते रहते हैं वो बैक्टीरियाज, तो उसकी वजह से भी बैड ब्रेथ होता है। इसलिए आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए ताकि आपको जीरोस्टेमिया या फिर ड्राई माउथ ना हो। यदि किसी को ड्राई माउथ का शिकायत है तो वो अपना डॉक्टर को संपर्क कर सकते हैं। ड्राई माउथ मीन्स आपका जो मुंह है जल्दी जल्दी सूख जाता है, कई बार ये कुछ मेडिसिन की वजह से भी सूखता है। तो बेसिकली इसमें जो सलाइवा का प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, सलाइवा जो है लार जिसको हम लोग बोलते हैं वो कम निकलता है। अब इसमें नेक्स्ट कॉज हम लोग देखते हैं, that is tobacco products, मतलब तंबाकू के जो भी प्रोडक्ट है, चाहे आप सिगरेट पी रहे हो, तंबाकू खा रहे हो, पता नहीं गुटखा पान मसाला क्या क्या होता है, ये सारे चीज़ आप ले रहे हो तो उससे भी <laughs> उससे तो डेफिनेटली बैड ब्रेथ होगा ही, ठीक है। तंबाकू खाने वाले का मुंह जो है वो सुगंध मारेगा क्या? ठीक है, वो सुगंध नहीं मारेगा। सिगरेट पीने वाले का मुंह सुगंध मारेगा क्या? नहीं मारेगा भाई, वहाँ पर बैड ब्रेथ होगा ही। फिर नेक्स्ट होता है कुछ ऐसे हेल्थ कंडीशंस होते हैं जिसकी वजह से बैड ब्रेथ हो सकता है, मतलब आपको कुछ डिसीज हो, जैसे कि आपका नोज, विंड पाइप या फिर लंग में इन्फेक्शन हो, आपको डायबिटीज़ हो, आपको क्रोनिक साइनसाइटिस हो, आपको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो, आपके लीवर या फिर किडनी में किसी तरीके का इन्फेक्शन हो, आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में किसी तरीके का डिसऑर्डर हो, तो उसकी वजह से भी बैड ब्रेथ हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे कारण हो गए बैड ब्रेथ के। अब आपको समझना है कि भाई आपके केस में कौन सा कारण हो सकता है। तो मोस्टली लोगों के में ये फर्स्ट और सेकंड वाला होता है, बैक्टीरिया ब्रेक्स डाउन होता है और वहाँ पर शुगर स्टार्च मटेरियल जो भी उसको ब्रेक डाउन करता है, बैक्टीरिया का ग्रोथ होता है, वहाँ पर से गैसेस निकलते हैं। इसमें जो सेकंड होता है पुअर ओरल हेल्थ केयर, तो यहाँ पर जो हमारा मुंह का है उसको लोग ठीक से ध्यान नहीं रखते हैं, तो उसकी वजह से बैड ब्रेथ होता है। अब हम लोग इसके Treatment Options देख लेते हैं। तो इसमें ट्रीटमेंट में सबसे पहला ऑप्शन आता है treatment as per the cause. तो आपके केस में बैड ब्रेथ का जो भी कारण है उसके हिसाब से ट्रीटमेंट किया जाएगा। यदि आपके लंग में कोई इन्फेक्शन है, नोज में कोई इन्फेक्शन है, साइनसाइटिस है, उसके हिसाब से उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा। आपका ओरल हाइजीन का कुछ प्रॉब्लम है तो उसके हिसाब से ट्रीटमेंट आपको बताया जाएगा। तो इस तरीके से होता है। तो बट मोस्ट कॉमनली हमने देखा कि बैड ब्रेथ दो कारण से होता है, एक तो ओरल हाइजीन नहीं मेंटेन करने से, दूसरा जो बैक्टीरियल ग्रोथ वगैरह होता है उसकी वजह से। तो इन दोनों ही केस में कुछ Home Remedies होते हैं जिससे आपका जो बैड ब्रेथ है वो काफ़ी हद तक क्लियर हो जाता है और आपका ये जो ओरल हाइजीन वगैरह मेंटेन करना है, यही बहुत लोग नहीं कर पाते, तो ये हमें करना चाहिए। इसमें Home Remedies क्या क्या है? सबसे पहली बात तो ड्रिंकिंग प्लेंटी ऑफ वाटर। जब आप प्लेंटी ऑफ वाटर पियेंगे, मतलब सफिशिएंट आपको दिन में कम से कम 3.3 लीटर वाटर पीना है। जब आप उतना पियेंगे या फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा पियेंगे तो आपका जो बैक्टीरिया वगैरह है वो फ्लश आउट हो जाएगा वाटर पीने से। साथ में आपको जो ड्राई माउथ का शिकायत है वो भी नहीं रहेगा। तो आप प्रॉपर पानी पीजिए। यहाँ पर देख लीजिए कैसे पानी पीते हैं। अरे ये नहीं यार, चाय पीने वाला नहीं चलाओ, पानी पीने वाला चलाओ। हाँ ये वाला, ये वाला बिल्कुल ऐसे ही आपको पानी पीते रहना है, ठीक है। दिन में कम से कम 3.3 लीटर यदि आप मेल है तो, फीमेल है तो 2.3 लीटर कम से कम, इससे ज़्यादा ही पीजिए, इससे कम नहीं पीजिए। नेक्स्ट इसमें आप कर सकते हैं सॉल्ट वाटर गार्गल, मतलब आप एक गिलास पानी लीजिए, उसमें वन बाई फोर या फिर वन बाई टू स्पून आप नमक डाल दीजिए, हल्का सा गुनगुना पानी होगा तो और अच्छी बात है। उसके बाद उसको लेकर के ऐसे गार्गल कीजिए। यहाँ पर देख रहे होंगे कैसे गार्गल करना है। तो इस तरीके से जब आप गार्गल करेंगे तो क्या होगा, आपके माउथ में जो भी बैक्टीरिया वगैरह ग्रो कर रहे होंगे तो वो क्या हो जाएंगे, फ्लश आउट हो जाएंगे, वो बाहर चले जाएंगे गार्गल के साथ, या फिर उनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो डाउन हो जाएगा और उनका जो नंबर ऑफ बैक्टीरियाज है वो भी रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। जब वो रिड्यूस हो जाएंगे तो बैड ब्रीथ वो कम क्रिएट करेंगे या तो फिर नहीं क्रिएट करेंगे, तो इससे आपको डेफिनेटली बेनिफिट होने वाला है। नहीं तो ये ट्राई करके देख लो यार, बेनिफिट होगा ही। नेक्स्ट इसमें आपको लेना है क्लो। तो क्लो में होता है एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज। क्लो को 2-3 क्लो को ऐसे मुंह में दबा लिए, उसको फिर आराम से चबा लिए, ठीक से च्यू कर लिए उसको, तो उसमें क्या होता है, उसका एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ की वजह से जो भी आपका गम वगैरह का भी प्रॉब्लम है, कोई भी बैक्टीरिया वगैरह है, उसको वो, अ, किल कर देता है या फिर उसको प्रिवेंट कर देता है उसके ग्रोथ को, तो उससे आपका जो बैड ब्रेथ है वो कम हो जाता है। प्लस साथ में ये भी होता है कि जो क्लो का अपना अलग से स्मेल भी होता है, तो उससे जो बैड ब्रेथ है आपका दब भी जाता है। तो आप यहाँ पर क्लो इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपको डेफिनेटली बेनिफिट होगा। और जो गम वगैरह का प्रॉब्लम है, टीथ का प्रॉब्लम है, उसमें जो क्लो है वो दिया ही जाता है, तो ऐसा कोई इशू नहीं है क्लो यूज करने में। नेक्स्ट होता है सिनेमन बार्क। तो सिनेमन एक टाइप का बार्क होता है, आपके किचन में पाया जाता है सिनेमन का। यहाँ पर मैं फोटो दिखा दूंगा, ठीक है। तो ये जो सिनेमन बार्क है इसको आप मुंह में लेकर के दबा लीजिए, थोड़ी देर च्यू कर लीजिए उसके बाद, because इसको च्यू करने से इसमें भी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होता है और ये बैक्टीरिया वगैरह को उनका जो नंबर्स है उसको डाउन करता है, उसका मल्टीप्लिकेशन को रोकने का काम करता है, उनको किल करता है। अल्टीमेटली आपको जो बैड ब्रेथ का शिकायत है वो कम होगा और प्लस सिनेमन का अपना भी एक अलग से स्मेल होता है। नेक्स्ट इसमें आप कर सकते हैं हनी एंड सिनेमन पेस्ट। तो हनी और सिनेमन का जो है पाउडर लेकर के उसका पेस्ट बना लीजिए, पेस्ट लगा करके आप अपने गम वगैरह के एरिया में लगाएंगे तो वहाँ पर कोई इन्फेक्शन होगा या फिर बैक्टीरियल ग्रोथ होगा, तो उस बैक्टीरियल ग्रोथ को ये रोकता है। उसके बाद फिर उसको आप स्पीट आउट कर सकते हैं थोड़ी देर बाद, कुछ देर रखने के बाद, तो इससे भी आपका जो बैड ब्रेथ है वो रिड्यूस होता है। तो ये हो गए पांच Home Remedies. इसको ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आपका जो बैड ब्रेथ है वो रिड्यूस होगा। इनमें से कोई सा भी ट्राई कर लीजिए, मतलब at least drinking plenty of water तो ये सब में कॉमन रहेगा, इसके साथ में ये चारों में से कोई एक ट्राई कर लीजिए तो डेफिनेटली जो आपका बैड ब्रेथ है वो ठीक होगा। इसके बाद भी ये सारा चीज़ आपने पंद्रह दिन फॉलो किया फिर भी ठीक नहीं हो रहा, तो एक बार आप डेंटिस्ट से मिल लीजिए या फिर कोई डॉक्टर से मिल लीजिए, तो आपका जो है कौन सा कारण से वो हो रहा है उसको ठीक करने की वो कोशिश करेंगे। I hope ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much.